हेलो एवरीवन, आज मैं इस वीडियो में आपको ये एक्सप्लेन करूँगी कि ये program है क्या, gut health and weight loss program. मुझे बहुत सी इंक्वायरीज आ रही हैं जिसमें लोगों के बहुत से डाउट्स हैं, बहुत से क्वेश्चंस हैं। सो, इस वीडियो में हम वो सारे डाउट्स और क्वेरीज को क्लियर करेंगे कि ये program एक्चुअली है क्या। तो पहला क्वेश्चन आ रहा था मुझे कि ये एक WEIGHT LOSS program है। So let me explain you, this is not just a WEIGHT LOSS program. ये एक WEIGHT LOSS program नहीं है सिर्फ, ये एक गट क्लीनिंग program है, गट, गट की हेल्थ इंप्रूव करने का program है। सब जानते हैं कि जब हमारी गट हेल्दी है तो उसका इम्पैक्ट सिर्फ फिजिकल नहीं, मेंटल एंड इमोशनल लेवल पे भी पड़ता है। और जैसे ही हमारी इनर गट क्लीन होती है, हमारी हेल्थ इंप्रूव होती है, तो WEIGHT LOSS तो एक साइड इफेक्ट है, एक बाई प्रोडक्ट है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारा lifestyle हेल्दी होता है, हमारा जो भी हमारे न्यूट्रिएंट्स हैं जो बॉडी को वो एब्जॉर्ब हो रहे हैं प्रॉपरली, एंड उसके कारण जो भी हमारी बीमारियाँ हैं वो या तो ठीक हो रही हैं या हमें लाइफ में आगे बीमारियाँ नहीं हो रही। सेकंड क्वेश्चन मुझे ये आ रहा था कि ये डाइट सस्टेनेबल है या नहीं है। जो आप सोच रहे हैं वो मैं भी सोच रही थी कुछ देर पहले, और मैं लाइफ में बहुत सी डाइट करके निकली हूँ, चाहे वो शेक डाइट्स है, चाहे वो कीटो डाइट है, चाहे वो लो कार्ब डाइट है। कोई भी जब आप डाइट के नाम से करते हैं तो वो डाइट होती है, वो उतनी देर तक ही सस्टेनेबल होती है जब तक आप उसे कंटिन्यू कर रहे हैं, और उसके बाद जब आप उसको छोड़ देते हैं या तो वो सारा वेट वापस आ जाता है या उससे ज़्यादा भी आ जाता है। इसमें, इस program में ऐसा कुछ नहीं है। वो क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें हम डाइट है ही नहीं, ये हम आपको एक lifestyle आपका चेंज कर रहे हैं, बहुत बेसिक सी छोटी छोटी चेंजेस करके। और वो चेंजेस क्या हैं? क्योंकि हम खाना नहीं चेंज कर रहे, आप खाना वही खा रहे हैं जो आप खा रहे थे इतने सालों से। और जब आप 20, 30, 40 साल से एक खाना खा रहे हैं, एक टेस्ट बड्स हैं, चाहे आप वेजिटेरियन हैं, चाहे आप वीगन हैं या नॉन वेजिटेरियन हैं, तो वही खाना, वही इंग्रेडिएंट्स, वही मसाले, वही स्पाइसेस यूज करके, लेकिन चेंज क्या कर रहे हैं? Small changes in your lifestyle. और जैसे डिनर टाइम चेंज कर दिया तो रादर देन 9-10 बजे खाने के कंपैरेटिव आप 6 बजे, 6:30 बजे तक अपना डिनर कर लेंगे, या फिर आपकी वाटर इनटेक ज़्यादा होगी तो minimum water intake is 3 litre, जो कि मैं भी कल्प्रिट हूँ कि मैं अपनी लाइफ में एक ग्लास भी नहीं पिया, 2 ग्लास पी लिए। अब हम यूके में रह रहे हैं, अगर सर्दी है तो पानी इतना आप नहीं पीते। तीसरी चीज़ जो हम चेंज, चेंज करते हैं कि खाना वही है लेकिन उसको पोर्शंस कंट्रोल। हमारी स्टमक बहुत एक फनी, इंटेलिजेंट, क्लेवर और जो भी आप माइंड दे लें, आप जितना फीड करेंगे, आपने नोटिस करा होगा जब आप इंक्रीज कर दे पोर्शंस तो आपको भूख ज़्यादा लगने लग जाती है। जब आप पोर्शंस रिड्यूस कर दे आपका थोड़े में भी पेट भर जाता है।
सो पोर्शन कंट्रोल करना। और फोर्थ थिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट कॉम्बिनेशन ऑफ फूड। ये हर चीज में लिखा हुआ है, साइंटिफिकली प्रूवन है और ये program साइंटिफिकली प्रूवन है। हमारे, अ, अगर हम इंडियन कल्चर में चले जाएं, आयुर्वेदा में भी बहुत सी चीज़ें हमारे, अ, सब बुक्स में ये लिखा हुआ है कि right combination of food, right time of food, वो कितना इम्पोर्टेंट है। सो, ये डाइट इसीलिए सस्टेनेबल है क्योंकि ये डाइट ही नहीं है, ये आपका lifestyle को मॉडिफाई कर रही है। आप, अ, अपने, हम कहते हैं ना कि फूड मेडिसिन है। फूड को अगर आप मेडिसिन की तरह ले, थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में ले तो वो मेडिसिन है, लेकिन अगर आप फूड को मेडिसिन की तरह नहीं लेंगे तो आपको मेडिसिन फूड की तरह लेनी पड़ेगी। सो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और जितनी जल्दी हमें ये समझ आ जाए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब आप देखेंगे कि हमारा lifestyle बहुत चेंज हो चुका है। जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स का lifestyle था या उनसे पहले जनरेशन में lifestyle था वो आज नहीं है। आज ज़्यादा मेंटल वर्क है रादर देन फिजिकल वर्क। तो, uh, they were more healthy than us. हम जो आजकल इतने हेल्दी, हमारे को इतनी lifestyle डिजीजेस हैं, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, हार्ट, ये सारी प्रॉब्लम्स lifestyle डिजीजेस है। ये ऑल ऑफ अ सडन एक दिन नहीं पॉपअप हो जाती। हमारे ग्रैंड पेरेंट्स को, हमारी ओल्डर जनरेशन को डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर या, अ, हार्ट डिजीजेस या और स्ट्रेस, स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है वो कहाँ से आ रही है? वो सिर्फ हमारे lifestyle से आ रही है। तो हम इस फूड में, अ, इस डाइट में, इस program में आपको ये टीच कर रहे हैं कि कौन सा फूड अच्छा है, कौन से फूड कॉम्बिनेशन अच्छे हैं, कौन से टाइमिंग अच्छे हैं, क्योंकि उस चीज़ों को चेंज करके सिर्फ आपका WEIGHT LOSS नहीं होना। WEIGHT LOSS तो मात्र एक बाय प्रोडक्ट है। जिन्होंने WEIGHT LOSS नहीं भी करना वो उन, उनको भी ये program करना चाहिए, क्योंकि इस program में इतनी लर्निंग है और लर्निंग के साथ साथ वो ये है कि आप अपना पूरा lifestyle चेंज करते हैं। और जब आपने lifestyle चेंज कर लिया, आप किसी हेल्थ कंडीशन के पास जा ही नहीं सकते। आप 90 इयर्स तक, 100 इयर्स तक हेल्दी रह सकते हैं। इवन कैंसर जैसी प्रॉब्लम्स भी lifestyle से है, राइट? थर्ड पॉइंट जो मैं यहाँ मेंशन करना चाहती हूँ कि बहुत से लोगों को ये लगता है कि ये डाइट पाउडर्स है, शेक्स है, अ, या प्रोटीन, जैसे प्रोटीन शेक्स हैं। नहीं, इसमें सिर्फ आपको एडिशनल न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे या सप्लीमेंट्स मिलेंगे। और वो सप्लीमेंट्स और न्यूट्रिएंट्स क्या हैं? एलोवेरा जूस, नोनी जूस, ऐसी चीजें हैं जो नेचुरल हैं और ये सारे प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट्स हैं। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। जब आपकी गट को हेल्दी करने के लिए, क्योंकि गट में इतने टॉक्सिन्स हो चुके हैं, तो आपको राइट एंजाइम्स दिए जाने चाहिए, वो ये न्यूट्रिएंट्स करते हैं, वो इसको सप्लीमेंट करते हैं, क्योंकि आपके रियल फूड को आप कभी रिप्लेस कर ही नहीं सकते।
मैं भी कल्प्रिट हूँ shakes diet protein shakes diets वो लेने के लिए, लेकिन होता क्या है, मैंने एक बार ये डाइट करी थी 2016 में, लूज कर लिया मैंने, लेकिन आप जैसे ही करते हो ड्यूरिंग द program भी अगर आप थोड़ा सा भी इधर उधर गड़बड़ कर लेते हैं, आप दिल तो करेगा हमारा खाने को। सॉल्ट हमारा बेसिक न्यूट्रिएंट है, सॉल्ट, थोड़ी क्रेविंग शुगर की, वो चीज़ें हम खाएँगे, लेकिन वो क्रेविंग शुगर की हमें नेचुरली मिल जाती है नेचुरल फूड से। सो, वो शेक्स पे आप लाइफ लॉन्ग नहीं रह सकते, और अगर रहेंगे तो वो उसके आफ्टर इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा है। लेकिन इसमें कुछ है ही नहीं, इसमें कुछ, और जो सप्लीमेंट्स भी है वो सिर्फ इनिशियल थर्टी फोर्टी फाइव डेज है। उसके बाद जब आपको एग्जिट प्लान दिया जाता है, जब आप टारगेट वेट पे चले गए, तो बहुत से लोग हैं जो अपने टारगेट वेट को साल, दो साल, चार चार साल से मेंटेन कर रहे हैं। हाँ, अगर आप अपने वापस उन्हीं चीज़ों में बैड हैबिट्स में चले जाते हैं, जहां मैं बैड हैबिट्स कह रही हूँ वो ये है कि रात को लेट नाइट खाना खाना, डिनर और ब्रेकफास्ट में बारह घंटे का गैप नहीं होना, तो ऑब्वियसली वो चीज़ें वापस आएंगी ही आएंगी। सो, ये स्मॉल चेंजेस से आपकी लाइफ lifestyle को चेंज करके इस program में आपके गट हेल्दी होगा और WEIGHT LOSS होगा। और इतने रिमार्केबल चेंजेस हैं, इतने रिमार्केबल रिजल्ट्स हैं कि लोगों ने टेन के जी विद इन फोर वीक्स लूज किया है या फिफ्टीन के जी लूज किया है। और इसमें एज का कोई बार नहीं है, एटीन से लेके any one to the age of forty, fifty, sixty, कोई भी एज पे। अगर आपको कोई हेल्थ कंडीशंस है भी, उस कंडीशन में भी डॉक्टर की कंसल्टेशन के साथ आप इस डाइट को कर सकते हैं, क्योंकि इसमें डाइट नहीं है। हम ये कहते हैं कि इस डाइट को कर सकते हैं क्योंकि हमारे साइकोलॉजिकली हमारे माइंड में ये चीज़ है, लेकिन ये डाइट नहीं है। ये आप वही फूड खा रहे हैं, मैं राजमा खा रही हूँ, मैं काले चने खा रही हूँ, मैं पनीर खा रही हूँ, मैं ग्रीन वेजिटेबल्स खा रही हूँ, लोग चिकन खा रहे हैं, फिश खा रहे हैं, मैं वेजिटेरियन प्लान कर रही हूँ। और मेरा ही, मेरी एज फिफ्टी टू है, अगर मैं कहूँ कि फिफ्टी के पास WEIGHT LOSS नहीं होता, लोग अगर मेनोपॉज के थ्रू जा रहे हैं तब WEIGHT LOSS नहीं होता, ये सब मिथ है। ये मैं कहूँगी ना करने के, अपने माइंड को देने के बहाने हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप शिद्दत से कुछ भी करो, सब कुछ होगा। तो अगर आपके कुछ और डाउट्स हैं इस program के बारे में तो मुझे प्लीज़ मैसेज करें, और अ, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हम इसकी जर्नी आप इकट्ठे शुरू कर सकते हैं। इससे आपकी जब गट हेल्थ इंप्रूव होती है तो आपकी स्किन इंप्रूव होती है, आपकी एनर्जी लेवल्स चेंज होते हैं, आपकी स्ट्रेस लेवल कम होते हैं, आपको अच्छी नींद आती है, आप fully you know emotionally and mentally energetic रहते हैं। जब आपकी हेल्थ अच्छी है तो आपके लाइफ के बाकी एस्पेक्ट्स भी अच्छे ही होंगे, क्योंकि आप हेल्दी हैं तो अपने वर्क में फुली you know time devote कर सकते हैं, अपने रिलेशनशिप्स में कर सकते हैं, अपनी सारी एनर्जी आप बाकी चीज़ों में लगा सकते हैं रादर देन सिर्फ ये वरी करने के कि मेरा वेट कम नहीं हो रहा या मेरी हेल्थ अच्छी नहीं हो रही या मुझे ये प्रॉब्लम है या वो प्रॉब्लम है। मेरे लिए लाइफ के सक्सेस के चार पैरामीटर हैं। मैं हमेशा ये कहती हूँ, मैंने अपनी बुक में भी यही लिखा है, और वो सबसे पहला पैरामीटर है हेल्थ, जो कि मेरा मेरे लिए एक बहुत ही पैशनेट सब्जेक्ट है। मैं बहुत सालों से इन चीज़ों में मैं हेल्थ के सब्जेक्ट टीच भी कर रही थी जब मैं टीचिंग में थी, क्योंकि मेरा ये पैशन था कि नेचुरल वे में हम कैसे अपने आप को क्योर कर सकें, नेचुरल वे में हम कैसे अपनी हेल्थ को इम्प्रूव कर सकें। सो, पहला पिलर मेरे लिए हमेशा से हेल्थ है। Second pillar obviously is wealth. Wealth होगी तो आपकी बाकी चीज़ें भी ठीक होंगी, रिलेशनशिप, और चौथा है आपका पैशन इन लाइफ। लेकिन मैं ये नहीं कहती कि पहले हेल्थ अचीव होगी तभी रिलेशनशिप आएगा या तभी वेल्थ आएगी। ये चारों पिलर इकट्ठे हैं। अगर आप एक रूफ, एक बिल्डिंग है, तो ऐसा नहीं है कि पहले एक पिलर पे खड़ी होगी फिर दूसरे पे पिलर पे खड़ी होगी, आपको चारों पिलर पे वो तभी बैलेंस करके आपकी लाइफ चलेगी। सो बैलेंस्ड लाइफ के लिए वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी लाइफ में आपके रिलेशंस कैसे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और फोर्थ चीज जो मेरे लिए लगता है, मुझे लगता है कि सक्सेस का एक बहुत बड़ा पैरामीटर है पैशन आपका लाइफ में। आप दुनिया को वापस क्या दे रहे हो, आप गिव बैक क्या कर रहे हो। सो, जब तक आपके ये फोर पिलर स्ट्रांग नहीं है, और वो गिव बैक आप किसी वे में कर सकते हैं, मनी के वे में कर सकते हैं, किसी को कुछ सुजेस्ट कर सकते हैं, किसी को हेल्प कर सकते हैं, तो ये चार पिलर बहुत ज़रूरी है लाइफ के। So thank you so much मुझे यहाँ तक सुनने के लिए। आपकी अगर कोई क्वेश्चंस हैं तो मुझे प्लीज़ नीचे मैसेज करके बताएं। एंड मेरा नंबर है यहाँ पे, मेरी ईमेल है, आप जिस तरह भी मुझे कांटेक्ट करना चाहें, यूट्यूब से, इंस्टाग्राम से, टिकटॉक से, फेसबुक से, I am always there to help you. Thank you so much.